हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यास्मीन और मेरे साथ है तन्वी दोस्तों पार्टीज की बात हो और करन जोहर का नाम ना आए ऐसा कैसे हो सकता है करन जोहर बॉलिवुड के ऐसे फिल्मेकर है जो अकसर पार्टीज और इवेंट्स में नजर आते हैं उनने पार्टी उन्हें करने के लिए कोई खास वजह नहीं चाहिए होती है अकसर ही वो पार्टीज वगरा करते ही रहते हैं हाली में उन्होंने अपने घर में एक पार्टी ऑउगनाईस की थी जिसके बाद मतलब यह वीडियो काफी वाइरल भी हो रहा है तुमने देखा हो अच्छी बात कुछ ऐसी है ना यासमीन की वीडियो तो वैसे वाइरल होती रहती है और करण जोहर के पाटियां भी चलती रहती है लेकिन इस बार इस वीडियो से बावाल मच गया है हंगामा य उन्होंने ट्वीट किया और लिखा हैश्टाइग उड़ता बॉलिवर्ड फिक्शन वर्सिस रियालिटी वाच हाओ था हाइं माइटी ऑफ बॉलिवर्ड प्रावडली फ्लॉंट देर ड्रग स्टेट आई रेस माइज वाइस अगेंस ड्रग अब्यूस बाइज बाइज आर्टी इफ यू डू फील डिस्गस्टेट उन्होंने शाहिद कपूर दिपिका पादुकॉण अर्जुन वरुन तरण जोहर विकी कोशल सबको टैग किया तो स्टार्ट यहां से ही सारा मामला होता है और उनका ये मानना है कि उस वीडियो में इन्होंने सारे स्टार्स न नहीं होती है यासमीन वहीं इन सारे मामलों के बाद ये कॉंग्रिस के नेता है मिलिन दियोरा उन्होंने इस चीज को इस चीज से काफी भड़के कि कैसे इतना बड़ा आरोप जो बॉलिवुड स्टार से उन पर लगाया गया तो उन्होंने एक ट्वीच किया तो मिलिन्द का यहां पर साफसाफ कहना है कि मेरी वाइफ भी वहाँ उस पार्टी में मौझूद थी और कोई भी ड्रग की स्टेट में नहीं था तो कृप्या करके लाइस को स्प्रेट ना करें जूट ना किसी के बारे में ऐसा जूट फैलाया जाए तो पूरा मामला यहीं से है लेकिन मैं यासमीन ओडियन्स को बताना चाहती हूँ कि इस ट्वीट के बाद महिंदर के ट्वीट के बाद काफी बवाल मच गया इवन कि कुछ यूजर्स है वो मुंबई पूलिस को टाग कर रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि आपको इसके खिलाफ एक्षिन लेना चाहिए जो बॉल्वूड स्टार्स ने बड़ी ड्रॉग्स ले रहे हैं घर पे पार्टी कर रहे हैं और ड्रॉग्स बहुत बड़ी बा काफी भड़क रहे हैं मजिंदर सिर्सा पर और काफी उन्हें ट्रॉल किया जा रहा है वहीं इसके रावा रंगूली चंदीर जो अकसर ही करन जोहर के साथ उनका 36 का आकड़ा होता है उन्होंने भी इस पर शायरी के थूरू अपनी बात रखी है उन्होंने लिखा है हर एक जिसम घायल हर एक रूह प्यासी निगाहों में उल्जन दिलों में उदासी ये दुनिया है या आलम में बदहवासी ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है तो तन्वी इस तरह से उन्होंने शायरी और जो जानते हैं कि कारण के बीचमें काफी समय से वार चल रही है काहा सकता है दोनों के बीच में मुझा आई है नेपोटीजम को लेकर फिर दोनों इक दूसरे को ऊपड़ भ्यान देते हैं और दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं वही रंगोली ने ये जो शायरी लिखी है वो उन्होंने नॉर्मली लिखी है अब समझ नहीं आया वो तो हमें नहीं पतस चल रहा है इस शायरी से लेकिन दूसरी तरफ अब ऐसा लग रहा है कि कंगना रुनौत भी चुपने ही बैठेंगी करन की पार्टी है तो जरूरूर तो अखड़ा उनके साथ तो नेपोटिजम को लेकर काफी टाइम से विवाद चल रहा है करन जोहर के साथ कंगना का तो अब देखते हैं कि कंगना इस पर कोई अपना बयान देना चाहती है या नहीं वेल तो अब बॉलिवुड स्टार्स जिन पर आरोप लगे हैं इस मामले को लेकर उन वो कुछ रियाक्ट करते हैं या नहीं अब देखने वाली बात तो यह होगी वेल आप इस बारे में क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं करेंगे हैं इसाते हैं तो बान भी करेंगे हैं ही कर दोनमे हैं ूपाँ णसे हैं ईसाlungen है झाल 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 झाल